तो आइए दोस्तों, इस वीडियो में जानते हैं कान्हा और कुम्हार की एक रोचक कहानी। पर उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबाना ना भूले, इससे हमारा नेक्स्ट वीडियो आपको मिलता रहेगा। प्रभु श्री कृष्ण ने गोपियों के साथ बहुत सी लीला की है। श्री कृष्ण गोपियों की मटकी फोड़ते हैं और माखन चुराते हैं। गोपियां श्री कृष्ण का उलाहना लेकर मैया यशोदा के पास जाती है। ऐसा बहुत बार हुआ। एक बार की बात है कि यशोदा मैया प्रभु श्री कृष्ण के उलाहनों से तंग आ गई और छड़ी लेकर श्री कृष्ण के ओर दौड़ी। जब प्रभु ने अपनी मैया को क्रोध में देखा तो वह अपना बचाव करने के लिए भागने लगे। भागते भागते श्री कृष्ण एक कुम्हार के पास पहुंचे। कुम्हार तो अपने मिट्टी के घड़े बनाने में व्यस्त था, लेकिन जैसे ही कुम्हार ने श्री कृष्ण को देखा वह बहुत प्रसन्न हो गया। कुम्हार जानता था कि श्री कृष्ण साक्षात परमेश्वर हैं। तब प्रभु ने कुम्हार से कहा कि कुम्हार जी, आज मेरी मैया मुझ पर बहुत क्रोधित है। मैया छड़ी लेकर मेरे पीछे आ रही है, भैया मुझे कहीं छुपा लो। तब कुम्हार ने श्री कृष्ण को एक बड़े से मटके के नीचे छिपा दिया। कुछ ही क्षणों के बाद मैया यशोदा वहां आ गई और कुम्हार से पूछने लगी,
क्यों रे कुम्हार, तूने मेरे kanhaiya को कहीं देखा है क्या?
श्री कृष्ण यह सब बातें बड़े से घड़े के नीचे से छुपकर सुन रहे थे। मैया तो वहां से चली गई। अब प्रभु श्री कृष्ण कुम्हार से कहते हैं, कुम्हार जी, यदि मैया चली गई हो तो मुझे घड़े से बाहर निकालो। कुम्हार बोला, ऐसा नहीं है प्रभु जी, पहले मुझे चौरासी लाख योनियों के बंधनों से मुक्त करने का वचन दो। भगवान मुस्कुराते हुए कहा, ठीक है, मैं तुम्हें चौरासी लाख योनियों से मुक्त होने का वचन देता हूँ, अब तो मुझे बाहर निकाल दो। कुम्हार कहने लगा, मुझे अकेले नहीं प्रभु जी, मेरे परिवार के सभी लोगों को चौरासी लाख योनियों के बंधनों से मुक्त होने का वचन दीजिए, तो मैं आपको इस घड़े से बाहर निकालूंगा। प्रभु जी मुस्कुराते हुए कहते हैं, चलो ठीक है, उनको भी चौरासी लाख योनियों के बंधनों से मुक्त होने का वचन देता हूँ, अब तो मुझे इस घड़े से बाहर निकाल दो। अब कुम्हार कहता है, बस प्रभु जी एक विनती और है, उसे भी पूरा करने का वचन दे दो तो मैं आपको घड़े से बाहर निकाल दूंगा। भगवान बोले, वो भी बता दे, क्या कहना चाहते हो? कुम्हार कहने लगा, प्रभु जी, जिस घड़े के नीचे आप छुपे हो उसकी मिट्टी मेरे बैलों के ऊपर लाद के लाई गई है। मेरे इन बैलों को भी चौरासी लाख योनियों से मुक्त होने का वचन दो। प्रभु बोले, अब तो तुम्हारी इच्छा पूरी हो गई है, अब मुझे घड़े से बाहर निकाल दो।
फिर कुम्हार ने श्री कृष्ण को घड़े से बाहर निकाल दिया, उनके चरण को साष्टांग प्रणाम किया, प्रभु जी के चरण धोए और चरणामृत लिया। अपनी पूरी झोपड़ी पर चरणामृत का छिड़काव किया और प्रभु जी के गले लगकर रोए। फिर प्रभु में विलीन हो गए। हेलो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।